नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं VKTull channel Vishnu ji के साथ। दोस्तों कैसे हैं आप सब, उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं एक ऐसे बिजनेस के बारे में जिसका लागत सिर्फ जीरो रुपए। जी हाँ मेरे दोस्त, बिल्कुल जीरो रुपए है और आप उसको चाहें तो आराम से डेली का सौ दो सौ रुपए कमा सकते हैं। और ये आसान तरीका, अगर आप गांव में रहते हैं तो ये बिजनेस आइडिया आपके लिए बहुत अच्छा है और बहुत काम आने वाली बिजनेस आइडिया है। तो चलिए दोस्त वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको पूरा डिटेल में बताने वाले हैं कि ये बिजनेस किस तरह से किया जाता है।
दोस्तों ये छोटा सा तरीका है, चाहे तो इसको आप अपना के आराम से पैसे कमा सकते हैं। और दोस्त ये सबसे बात खास बात ये है कि ये जो तरीका है ये सीजनल तरीका है, इस, इससे बारहों महीने नहीं कमाया जा सकता, जहां तक मुझे नॉलेज है। दोस्त मैं बता दूं कि ये जो चीज़ आपको मैं दिखा रहा हूँ ये ऐसा चीज़ है, ऐसा काम वाली चीज़ है, इसको खाने से समझ लीजिए कि ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है और शुगर जैसी बीमारियों के लिए ये बहुत फायदेमंद है। और दोस्त और भी प्रकार के विटामिन सी और डी में भी ये काम आता है। लेकिन दोस्त हम आपको बता दें कि आप इसको किस तरह से बेचकर पैसे कमा सकते हैं और आपका लागत जीरो रुपए कैसे लगाया जा सकता है। दोस्त अगर आप बेरोजगार हैं तो ये समझ लीजिए सीजनल बिजनेस आप करके चाहें तो पैसे कमा सकते हैं। दोस्तों ये दिसंबर का महीना चल रहा है, ये नवंबर से लेकर के दिसंबर और जनवरी तीन महीने इससे पैसे कमाया जा सकता है। जहां तक मुझे नॉलेज है वही बात मैं आपको बताने वाला हूं इस वीडियो में। तो दोस्त सबसे पहले मैं ये बता दूं कि ये जो आप देख रहे हैं ये क्या चीज़ है, सरसों का ये साग है, इसको काटा हुआ है, अभी इसको बनाया हुआ नहीं है। तो सरसों के ये जो पत्ते हैं जिसको साग की तरह काट दिया गया है। दोस्त मैं बता दूं कि सरसों की बुआई करने के लिए आपको कोई ज़्यादा पूंजी की जरूरत नहीं पड़ेगी और ना ही आपको दस पाँच रुपए पूंजी भी नहीं लगानी है। दोस्त किस तरह से, क्योंकि निश्चित तौर पे अगर आपके पास जमीन है तो उसमें गेहूं, धान और जो भी फसल उगाते हैं, जी हाँ मेरे दोस्त, धान या गेहूं या हल्दी कुछ भी उगाते हैं, लेकिन अगर कार्तिक का जो महीना आता है जिसमें रबी की फसल की बुआई होती है दोस्त, उसमें आप चाहें तो एक मुट्ठा अगर सरसों उसमें छींट देते हैं, और अगर आपके पास सरसों तो निश्चित तौर पे होगा ही होगा, इसीलिए मैं आपको जीरो रुपए में बता रहा हूँ, क्योंकि जो भी गृहस्थ आदमी है उसके पास जो सरसों होता है वो बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि वो सरसों उसमें छींटता है, उसका कोई उसको पूंजी नहीं लगानी पड़ती, वो घर का ही सरसों छींट देता है। अगर मान लीजिए कि अगर आपके पास घर पे सरसों है, थोड़ा सा बिल्कुल सौ ग्राम या पचास ग्राम भी है, तो आप समझ लीजिए कि कितना ज़्यादा आप कमाई कर सकते हैं। दोस्त कुछ नहीं करना है उसमें, आपको उसको छींट देना है। गेहूं की बुआई करते समय उसको क्या करना है, उसके साथ ही छींट देना है और आपके घर पे ही पड़ा होगा वो सामान। और ये बात और है कि अगर आपके पास घर पे नहीं है तो इसको अगर खरीदने जाएंगे तो मुश्किल से दस या बीस रुपए में आपको उपलब्ध हो जाएगा और इतना ज़्यादा आपको कमाई होगा। आपको बस छींटने के बाद इसको क्या करना है, कुछ नहीं करना है, ना इसको पानी देना है ना कुछ देना है। दोस्त ये आपका सगिया तैयार हो जाएगा और आप चाहें तो मुट्ठा बांध करके आराम से पाँच रुपये दस रुपये में बेच सकते हैं और अच्छा खासा पैसे कमा सकते हैं। दोस्त इसमें आपको कोई पूंजी नहीं लगनी है। जो मैं तरीका बता रहा हूँ, गेहूं के साथ बुआई करके आप चाहें तो इसको भी बो बो करके पैसे कमा सकते हैं। दोस्त ये इसी के साथ ये भी आया हुआ है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, इस गेहूं से ही ये निकाला गया है। और दोस्त एक बात और बता दूं कि जब रबी की फसल की बुआई होती है उसके साथ अनेकों साग अपने आप उत्पन्न होते हैं जमीन से। दोस्त एक साग होता है जिसको बथुआ कहा जाता है, उसका कोई बुआई नहीं होता, लेकिन दोस्त वो खेतों में अपने आप ही आ जाता है। तो दोस्त दोनों मिला करके आप चाहें तो बेच कर अच्छा खासा पैसे कमा सकते हैं। तो दोस्त ये जो तरीका था ये छोटा सा तरीका है, ये सीजनल तरीका है जो मैंने आपको बताया। आप चाहें तो इसको भी एक बिजनेस के रूप में कर सकते हैं। अगर आप बेरोजगार हैं तो ये छोटा सा तरीका अपना करके पैसे कमा सकते हैं। तो चलिए दोस्त आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर नए वीडियो के साथ मिलेंगे। अगर आप चैनल पर नए होइएगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्त फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नए वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।